नींद हमारे स्वास्थे के लिए बहुत जरूरी होती है। ये उतना ही महत्वपूर्ण है जितना खाना और पानी है। हम अपनी जिन्दगी का लगभग एक तिहाई हिस्सा सोने में बिताते हैं, जो दिखाता है कि हमारे जीने के लिए नींद कितनी जरूरी है। नींद हमारे शरीर और दिमाग को आराम और रिचार्ज करने का मौका देती है। जब हम सोते हैं तो हमारा शरीर टिश्यूज की मरम्मत करता है और बेकार पदार्थों को साफ करता है। नींद दिमाग के लिए भी बहुत जरूरी है। यह हमें याददाश्ट बनाने, जानक करने में परिशानी होना और गलत फैसले लेना। नींद की कमी हमारे शारीरिक और मानसिक स्वास्थि पर लंबे समय तक गंभीर प्रभाव डाल सकती है। अगले भाग में हम और गहराई से जानेंगे कि नींद हमारे दिमाग को कैसे प्रभावित करती है। इसमें ब्रेन प्लास्टिसिटी और वेस्ट रिमूवल की प्रक्रियाएं शामिल है। इन प्रक्रियाओं को समझने से यह बात और साफ हो जाती है कि हमारे संपूर्ण स्वास्थिय और खुशहाली के लिए नींद इतनी महत्वपूर्ण क्यों है। एक स्वस्थ दिमाग को बनाए रखन में नींद महत्वपूर्ण भूमी का निभाती है। इसका एक महत्वपूर्ण काम है ब्रेन प्लास्टिसिटी को सपोर्ट करना। यह दिमाग की बदलने और ढलने की अद्भुत क्षमता को दर्शाता है। नींद के दौरान हमारा दिमाग दिन भर की जानकारी को प्रोसे करके बीज बोते हैं। नींद उस रात के माली की तरह काम करती है। यह इन बीजों की देखभाल करती है जिससे उनकी जड़े मजगूत होती हैं और विस्थाई यादों के रूप में खिलते हैं। दिमाग से अपशिष्ट उतपादों को हटाने के लिए भी नींद बहुत जरूरी है। जब हम जागते हैं तो मस्तिष्क की कोशिकाएं अपनी गतिविधी के एक स्वाभाविक हिस्से के रूप में अपशिष्ट उतपादों का उतपादन करती है। नींद के दौरान मस्तिष्क में एक सफाई व्यवस्था और अधिक सक्रिय हो जाती है। यह प् पर्याप्ट समय समर्पित करने के महत्व पर प्रकाश डालता है। ऐसा करके हम अपने दिमाग को यह आवश्यक सफाई कार्य करने की अनुमती देते हैं। यह समग्र मस्तिष्क स्वास्थे को बनाए रखने और अप्शिष्ट निर्मान के कारण होने वाली संभावित समस पर्याप्ट नींद लेना न केवल हमारे दिमाग के लिए बलकि हमारे शारिरिक स्वास्थे के लिए भी महत्वपूर्ण है। जब हम सोते हैं तो हमारा शरीर टिश्यूज की मरम्मत कर सकता है, हार्मोन को नियंतरित कर सकता है और एक मजबूत प्रतिरक्षा प्रणाली का निर्मान कर सकता है। पर्याप्ट नींद हमारे दिल को स्वस्थ रखने, रक्त शरक्रा के स्तर को नियंतरित करने और सूजन को कम करने में मदद करती है। ये सभी कारक रिदय रोग, स्ट्रॉक, टाइप टू मधुमेह और कुछ प्रकार के कैंसर जैसी पुरानी बीमारि नींद के विकास के जोखिम को कम करने में योगदान करते हैं। दूसरी और पुरानी नींद की कमी इन स्वास्थ समस्याओं के विकास के जोखिम को काफी बढ़ा सकती है। नींद की कमी हार्मोन के नाजुक संतुलन को बाधित करती है, जो भूक और चया-पचय को नियंत इससे बजन बढ़ सकता है और मोटापे का खत्रा बढ़ सकता है। इसके अलावा नींद की कमी हमारी प्रतिरक्षा प्रणाली को कमजोर करती है। जिससे हम संक्रमन के प्रति अधिक संवेधन शील हो जाते हैं। यहां तक कि सिर्फ एक रात की नींद न आने से भी हमारे स्वास्थे पर नकारात्मक परिणाम हो सकते हैं। स्वस्थ जीवन शैली के एक गैर प्रक्राम्य हिस्से के रूप में परियाप्त नींद लेना प्राथमिक्ता देना आवश्यक है। भाग चार, सरकेडियन रिदम और नींद की ड्राइव। नींद की ड्राइव भी हमारी नींद को प्रभावित करती है। और खुशहाली बेहतर हो सकती है। भाग पांच नींद का हार्मोनल विन्यमन से गहरा संबंध है। ये विकास, मरम्मत और चयापचय को नियंत्रित करता है। नींद समग्र स्वास्थिर और खुशहाली का एक अनिवार्य स्तंभ है। ये विकास, मरम्मत और खुशहाली बेहतर है। झाल